एक स्पैसल फिचर के बारे में बात करते हैं नीचे बूट का बटन मिलता है ठीक है अभी देखना यह बूट का बटन में इसे प्रेस कर दिया तो अभी क्या होगा कि बूट ओपन हो चुकिया लेकिन गाड़ी का लोग ओपन नहीं हुआ है तो यह फिचर इसलिए दिया गया है अगर आप गाड़ी के अंदर नहीं जाना खाले डिग्गे में आप आपको समान अखा हुआ है तो खाले डिग्गे के लिए अलग बटन दिया गया है यह फिचर वैसे हुंडाई के हरे गाड़ी में देखने को मिल जाता है हेलो दोस्तों यह हुंडाई वेन्यू अभी एक ऐसी गाड़ी है जब लोंच हुई थी ना तो इसकी इतनी सारी बुकिंग एकदम से आ गए थी कि कंपनी पे काफी जाता वेटिंग टाइम चल रहा था इसका अब यहार वेटिंग टाइम तो चलेगा क्योंकि एसी सेग्मे है जो कि वेन्यू आयम्टी टर्बो तो आज देखते हैं इस बेस मोडल में क्या-क्या फीचर मिलते हैं एक बार में सबसे पहले इसकी सेफटी की बात करना चाहूँगा तो इसमें सेफटी के लिए सिरफ दो एरबैग मिलते हैं तो मोडल में हो सकता आपको छे एरबैग का काफी अच्छा है क्योंकि एसवी सेग्मेंट की गाड़ी है यह वैसे हमारे समने वाइट कलर है लेकिन इसके लावा में साथ कलर के और उप्सन देखने को मिलते हैं वाइपर मिल जाते हैं उपर अपने कोई रूफ विल्स भी मिलती है इसके कंपेर की बात करते तो इसके क पाइगर ले ब्रैजा ले वेन्यू ले सोनेट ले टारन एक्सोन ले और भी काफ़े सारी गाड़िया है तो सारी कन्फूशन दूर हो जाएगे आपकी साइड इंडिकेटर मिल जाते हैं आइंटी का लोगों मिलता है यहां पर और यह प्लेन साइड मिरर इंडिकेटर आप पर नहीं मिलता क्यों कि उसाइड में दिया गया है तो फिटीन निजिस के इसमें वील मिलते हैं यहां पर टायर साइड भी लिखा हुआ है फरिड जी और इनमें डर्मब्रेक्स मिलता है यह झाफि है और काफी अचसा वायर साइड मिलते हैं यह छबनद राइन्डी मिल जाते हैं यह ऐक हमारी बैक सैड में चलते हैं गया我知道 मिलता है इसे इसमें On लेख सेयटके chain मिलती है यहांप बैक लाइट मिल जाती है और ये फाहरे पार्किंग सेंसर कि वे न्युकी ब्रेंडिक मिलती है घनको लोगों मिल जाता यह बेक कि अबार बूट घून कर लेता है तो मैं है आसा बूट सेशिंव में काफी अच्छी पी сможIZ प्रेंडियामाट 350 लीटर की बूर्ट स्पेस मिलती है यहां पर कुछ टूल्स है लाइट भी मिलती है हुक वगरा मिल जाते हैं यहां पर नीचे एक स्पेर वील मिलता है 14 इंच का तो मतलब ठीक है बूर्ट स्पेस के मावले में तो कमी नहीं है मैनुवल इसको बंद करना पड़ेगा एक बार हाइट की बात कर लें तो 1.6 मिटर की है प्रमिटर की लेंध मिलती है और 1000 की असपास का इसमें कर्भेट मिलते है आगे से आपको लाइट दिखाता हूं एब हमेने ओन कर लिए इसकी लाइट जिसको बोलते है पार्किंड लाइट एप का हाइट अभी होन है और 150 की असपास की इसमे टो स्पीड मिलती है 0200 जाती है 10.1 सेंगिंड में तो एक और चीज में आपको बता तो हो सकता काफी लोगों को नहीं बता हो कि यह IMT वेरियंट है IMT में क्या होता है क्लच नहीं मिलता तो यह एक किसमें चोकाने वाली बात है साथ काफी लोगों को पता नहीं होता है तो यह मैनवली बड़ इसमें कलच नहीं मिलता तो यह थोड़ा आपको ड्राइविंग थोड़ा एक्सपेरियंस लेना पड़ेगा इस चीज का भी बाकि इसमें कलच के साथ लेना चाहो वो भी मोडल मिल जाएगा ओटोमेटिक भी मिल जाएगा लेकिन बेस मोडल में जितने फीचर मिलने चाहिए वो तो इसमें मिली जाते है बाकि लास्ट में एक बार इसकी प्राइज की और पावर की बात करेंगे पावर इसमें काफी अच्छी मिलते है बार पहले डोर ओपन कर लेते है तो पूरी कार में आपको चार स्पीकर मिलते है पीछे में क्या क्या मिलता है वो देख रहते है यहां से लोक उपन होगा पावर विंडो का बटन मिल जाते है बोटर होल्डर स्पीकर मिल जाते है लगरूम भी काफित सा मिल जाता है फैबरिक की सीट मिलते है लेधर सीट का सब्सक्राइब काफ़ी सिंपल सा डैस बोड है यह पर अंदर चलके देखते हैं लेगरूम अच्छे चेक करते हैं इसमें तो ऐसा इसमें लेगरूम मिलता है आप देख सकते हों बाकि हैड्रूम की तो कोई कमी है नहीं यार वैसे एंड्रेवार मिल जाता है राइड में आप एक बाई डर डो ओपन करता हों मैं तो ड्रेवर दोर में भी सेम में फीचर मिलते हैं पर वीडों के PD मिल जाते हैं और वम्हीं के कंट्रोल स्में जाते हैं स्पीकर बोडर होलडर एक कुछ फीचर मिलते आगे भी तो यह देखो car pedals जिसमें class नहीं मिलता और यहां नीचे fuel tank open करने का lever मिलता है bonnet खोलने का lever मिलता है और यहां मिलता है fuse box यह पारी fuel tank open करी लेते है देखते हो कितने लीटर का मिलता है तो यह अपने को मिलता है 45 लीटर का mileage बैने को काफी अच्छी है जो 15-20 के आसपास के आपको mileage अराम से मिल जाती है लैट की control मिल जाते है आगे और यह रैट से डेस इवेंट अंदर सलते है अफ़ारी अंदर से ओ देखते है तो यह फिचर मिलते है ऐसा view दिखता है इसमें आगे का इंस्ट्रुमेंट क्लिस्टर स्टार्ट करते है तो लैट से में आर पियम रैट से में स्पीड फ्यू लैवर वोर्निंग काफी सारी वोर्निंग लैट इसमें मिल जाती है और खाफी नॉर्मल सा स्टेरिंग मिलता है लैट से में वोल्यूम के कंट्रोल्स फोन के कंट्रोल्स मिलते है रैट सेड में इंस्ट्रुमेंट क्लिस्टर के कंट्रोल मिल जाते है यह देखो यहां से एड़ेस होगा है यह ट्रिप की सैटिंग्स अधर फीचर्स यह लैट की सैटिंग्स और यह लेफ्ट सेड में वाइपर कंट्रोल और यह सेड में लैट के कंट्रोल मिल जाते है और इसमें बटन्स वाला मुझी सिस्टम मिलता है तो मोडल में आपको हो सकता टच मिले और यहाँ पर FM, AUX, Bluetooth यह तो आप कनेट कर रही सकते है तो बटन्स वाले में यही सब दिखता है Bluetooth वगरा कफी नॉर्मल ही होता है वो बीच में 2AC वैंट मिलते है कफी नॉर्मल डेस्बोर्ड है नीचे चार्वेंटेर जलाने का स्विच AC कंटोर्ड मिल जाते है यह नीचे ट्वेलवर का पॉर्ट USG पॉर्ट मिलता है 6 स्पीड का इसमें मैनुवली गेर नॉक मिलता है आगे स्पेस मिल जाती है टूक अप होल्डर, हैंड ब्रेक, आमरेस भी मिलता है आमरेस के अंदर भी स्पेस मिल जाती है उपर भी स्पेस मिलती है नीचे भी स्पेस मिल जाती है गलूब बोक्स में गोड़ी एरवेक की बैचिंग उपर सनवाइजर मिरर के साथ इस सेड में सनवाइजर मिलता है बट यहां पर मिरर नहीं मिलता यह रियर व्यू मिरर light इसमें नहीं मिलती base model में ठीक है काफी अच्छे feature इसमें मिल जाते है लेकिन rear view mirror के यहां पे light मिलती है वो भी देई सकते हैं इसका bonnet open करते हैं देखते हैं engine power इसमें क्या मिलती है यहां से open होगा तो यहां में मिलता है 1.4 liter का कापा टर्बो जी डी आई पेटरोल इंजन इन लाइन फोल सेंटर के साथ है जो प्रडूश करता है 118 बीएच्पी और 170 अनम टोर्क तो मतलब 118 बीएच्पी निकालता है एक डेटर इंजन के इसाब से जो काफी अच्छी पावर है यार प्राइस की बाद कर ले तो 10,30,000 के आसपास ओन ओड इसकी प्राइस है तो इस गाड़ी को में वैल्यू फोर मनी के नजरीए से देख सकते है काफी अच्छी है कुछ और फीचर एड़ोन हो सकते थे लेकिन फिर भी खही नहीं अच्छी है तो वीडियो पसंद आगे तो